नमस्कार साथियों, आजकल के बच्चे सुनते कहाँ हैं, ऐसी बातें अक्सर सुनने को मिलती हैं। और ये सिर्फ आज की बात नहीं है, बल्कि हर काल में यह बात कही गई है। और ये बात कहने वाले लगभग हम सभी होते हैं, बस समय समय की बात है। वास्तविकता यह है कि बच्चों की बात बड़े नहीं सुनते और बाद में बड़े बच्चे बड़ों की नहीं सुनते, और जिसे हम एक दुष्चक्र अर्थात विशियस सर्कल कह सकते हैं। आखिर ये होता क्यों है? वैसे तो इसके कई कारण हो सकते हैं, पर उनमें से कुछ प्रमुख कारणों की चर्चा करेंगे तो बात साफ हो जाएगी। दरअसल न सुनने की शुरुआत बच्चा जब दूधमुहा रहता है तभी से हो जाता है। बच्चे को भूख लगे या न लगे, दूध जरूर पिलाई जाती है और लगभग ज़बरदस्ती पिलाई जाती है। दूध भले ही ममतावश पिलाई जाती हो, लेकिन सुनते कहाँ हैं बच्चों की आवाज़। बच्चा रोता है, फिर भी दूध पिए बिना छुटकारा नहीं है। वैसे आजकल इसका थोड़ा सरल उपाय आ गया है। बच्चा रोए नहीं, इसलिए उसे मोबाइल से वीडियो दिखाने लगते हैं, या पकड़ने लायक हो जाता है तो पकड़ा भी देते हैं और आराम से दूध पिलाते या खाना खिलाते हैं, जो कि स्वास्थ्य की दृष्टि से बेहद खतरनाक है। पर ऐसा न करने के लिए किसी को बोल के देखिए, कोई माँ नहीं मानने वाली है। एक और काम हो रहा है कि बच्चा जैसे ही दूध फिनिश करता है, मोबाइल वापस ले ली जाती है। बच्चा फिर रोता है, लेकिन सुनता कौन है? वो तो भगवान की कृपा है कि बच्चे जल्दी ही बहल जाते हैं, मगर फिर भी इस माहौल में बड़े होने वाले बच्चे थोड़ा और ही अलग किस्म के हो रहे हैं, इसमें कोई दो मत नहीं है। अब जब खाने पीने में भी बच्चे की बात नहीं सुनी जा सकती, तो बाकी पढ़ने लिखने खेलने कूदने की तो बात ही छोड़ दीजिए। और यही कारण है कि हर बच्चा जल्दी से जल्दी बड़ा होना चाहता है, पर बाद में बड़े हो जाने के बाद जब जीवन के बड़े बड़े थपेड़े पड़ते हैं तो बचपन की याद फिर से आने लगती है। नहीं सुनने का एक और महत्वपूर्ण कारण कुछ इस तरह की घटनाएं भी होती हैं। होता यह है कि एक आदमी के पिताजी का स्वर्गवास हो जाता है, तो घर के लोगों का रोना सुनकर पड़ोस के लोग आते हैं। पड़ोसियों में भी सब एक बराबर नहीं होते। एक पड़ोसी ऐसा था कि घर के सभी लोगों को बार बार समझा रहा था।
ठीक भी बोल रहा था कि होनी है कौन टाल सकता है, इतने ही दिन के लिए आए थे, सबकी यही गति होनी है, लेकिन आत्मा अमर है। आप लोग रोएंगे तो दिवंगत आत्मा को और ज़्यादा तकलीफ होगी। घर में रोने वाले भी एक जैसे नहीं होते, कुछ लोग कुछ ज़्यादा ही रोते हैं जिन्हें बार बार समझाने की ज़रूरत पड़ती है। फिर धीरे धीरे शव को शमशान घाट ले जाने की तैयारियां चालू होने लगती हैं और शमशान घाट ले जाने के बाद माहौल थोड़ा सामान्य होने लगता है। ऐसा ही कुछ उस घर में भी हुआ। अब कुछ महीने बाद जो इस घर में सबसे ज़्यादा समझा रहे थे उनकी माता जी का देहांत हो जाता है। तो उनके घर की रोने की आवाज़ सुनकर अब उनके घर भी सब पड़ोसी लोग आते हैं और उनके घर वालों को भी सब समझाते हैं। और ताज्जुब की बात यह भी होती है कि जो पड़ोसी अपने पिता के मरने पर सबसे ज़्यादा रो रहा था वही अब इस घर के लोगों को सबसे ज़्यादा समझा रहा था। तो यही दुनिया की दस्तूर है जिसे हमारे बच्चे भी देख रहे होते हैं। दरअसल भगवान हमें हर चीज़ को पेयर यानी कि जोड़े में देते हैं, जैसे कि हंसना रोना, दुख सुख, छाया धूप, अंधेरा उजाला, जीवन मृत्यु, पाप पुण्य, स्वर्ग नर्क, अच्छा बुरा, प्रेम घृणा, हिंसा अहिंसा, सत्य असत्य, आकाश पाताल, याद रखना भूल जाना, कहना सुनना, बोलना चुप रहना, आग पानी, राजा रानी, लाभ और हानि इत्यादि। और इनमें सभी अनिवार्य एवं आवश्यक हैं और एक दूसरे से गहरे रूप में जुड़े होते हैं। इन सब का सम्यक उपयोग हो तो किसी भी तरह का नुकसान नहीं है, लेकिन किसी भी चीज़ की अधिकता बेहद खतरनाक। नहीं सुनने से भी अच्छा होता है और सुन के भी। वैसे ही कहने से भी अच्छा होता है और बिना कहे भी। भगवान राम राम नहीं होते यदि वे सबकी बात मानकर चौदह वर्ष के लिए वनवास नहीं जाते। भगवान कृष्ण गोकुल वृंदावन छोड़कर नहीं गए होते तो श्रीमद् भगवत गीता कैसे सुनाते या धर्म की संस्थापना कैसे करते। शकुनी मामा की बात दुर्योधन बहुत सुने, परिणाम क्या हुआ पता ही है।
रावण कंस के बच्चे अपने अपने पिता की बातों को मानकर मौत को गले लगा लिए। बुद्ध, महावीर, मोहम्मद, नानक, जीसस, मीरा, कबीर किसी ने भी लोगों की बातों को ज़्यादा तवज्जो नहीं दी और इसीलिए लोग आज उन्हें पूजते हैं और मानते हैं। पर यह बात अलग है कि वो क्या-क्या कह के गए और हम क्या-क्या कर रहे हैं। एक बात और कि ज़िंदगी भर हम बोलते रहते हैं कि सदा प्रसन्न और हंसते रहना चाहिए, पर बच्चा जब पैदा होता है और रोए नहीं तो कैसे भी करके उसे रुलाया जाता है, और यदि बच्चा जन्मते ही नहीं रो पाया तो वह जीवन भर रोएगा और रुलाएगा भी। इन सब बातों से सिद्ध होता है कि परमात्मा ने जो भी चीज़ें हमें दी हैं सबकी उपयोगिता है एवं सब अपरिवर्तनीय तथा अनिवार्य हैं। सच कहें तो हमें कहने और सुनने के बीच एक संतुलन बनाए रखने की ज़रूरत है, और जो आदमी संतुलन की इस कला को जान लेता है उसका जीवन निश्चित रूप से मंगलमय हो जाता है। आई लव यू का एपिसोड है तो जाते जाते कुछ फिल्मी लाइंस सुनिए जो मुझे बहुत पसंद है। दिल इंसान का एक तराजू जो इंसाफ को तोले, अपनी जगह पर प्यार है कायम, धरती अंबर डोले। सबसे बड़ा सच एक जगत में, भेद अनेक जो खोले, प्रेम बिना जीवन सुना, ये पागल प्रेमी बोले कि आजा तेरी याद आई, कि आजा तेरी याद आई, वो बालम हर जाई, कि आजा तेरी याद आई। धन्यवाद।